आदर्णिय बंधू माताओ वे मेरी प्यारी बहनों राधे राधे आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है बंधू आज हम इस वीडियो में अधिक मास गनेश संकस्टी चतुर्थी पर किये जाने वाले एक ऐसे दान के बारे में जानेंगे जिसे करने से ने केवल शुब फलो की प्राप्ति होती है बलकि घर परिवार में शुब कारियों की तैयारी भी शुरू हो जाती है वीडियो सुनने के बाद यदि आप हमारी चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफकेशन सच से पहले आप तक पहुँचे वीडियो को शेर वे लाइक भी जरूर करें बंदू जैसा कि हम सब जानते हैं अधिक मास चल रहा है अधिक मास भगवान पुर्शोतम का प्रिये मास है भगवान पुर्शोतम ने अपने नाम एवं अपने गुनों द्वारा इसे सुसजित किया है कोई भी प्राणी जब हर एक वस्तु का सहारा छोड़कर परमात्मा के हवाले अपने आपको कर देता है तो परमात्मा भी उसके हर दुख का हरन कर लेते हैं कहते हैं ये अधिक मास जिसका हर किसी ने निरादर किया स्वामी वहीन होने के कारण इसे बार-बार अपमानित होना पड़ा अपने इस अपमान से दुखी होकर इसने अपने आपको शिरी हरी के चर्नों में समर्पित कर दिया तब इसकी समर्पन भावना को देखकर भगवान पुर्शोत्म ने इसके कस्टों को काटने के लिए इसे अपने तुल्य कर दिया भगवान ने कहा मुझ में जितनी भी गुण है उन सबको मैं मल मास को देता हूँ भगवान बोले मेरा जो नाम वेद लोक और शाष्ट्रों में विख्यात है आज से मेरे इसी पुर्शोत्म नाम से यह मल मास जाना जाएगा और मैं स्वयम इसका स्वामी बनूगा भगवान पुर्शोत्म बोले जिस परमधाम तक पहुँचने के लिए रिशी मुनी योगी बड़े बड़े तपों में रत रहते हैं वहिपद पुर्शोत्म मास में सनान, दान, पूजा, अनुष्ठान आदी करने वाला साधारन मानव सुगमता से प्रापत कर लेगा इसलिए बंधू अधिक मास का परतियक दिन, पल, शन में किये जाने वाला जब तप पूजन शुब फलो को देने वाला होता है इस महा की परतियक तिथी दिन वार में की गई पूजा अक्षे फल परदान करती है इसलिए जितना हो सके मनुष्य को इस शुब एवं पवित्र अफसर का लाब उठा कर अपने लोग और परलोग को सुधारना चाहिए आज हम इस वीडियो में अधिक मास गनेश संकस्टी चतुर्थी पर गनेश जी को क्या अरपित करें जिससे घर परिवार में रिध्धी सिध्धी का आगमन हो जानेंगे बंदू गनेशी की पूजा सदैव ही समस्त सिध्यों को देने वाले भव बाधाओं को हरने वाली होती है लेकिन आज हम जानेंगे कि अधिक मास की गनेश संकस्टी चतुर्थी पर कौन सा एक ऐसा दान करें जिससे प्रती दिन ही शान्ती, पुष्टी, सुक संतान एवं धन में वृध्धी हो बंधू अधिक मास गनेश संकस्टी चतुर्थी पांच अक्तूबर 2020 दिन सोमवार को है गनेश जी रिधी सिध्धी के दाता हैं इस दिन सुभे जल्दी उठ स्नाम आदी कार्यों से निवरित हो स्वच्वस्तर धारन करें ओम गणगण पते मन्तर का जाब करते हुए गनेश जी का पूझन करें गंगा जल मिश्ठी जल से गनेश जी की प्रतिमा को स्नान करवाएं रोली मुली गुर चावल लोंग इलाईची पान फूल फल से गनेश जी का पूझन करें गनेज जी को दुर्वा चढ़ाएं, सिंधूर का तिलक करें, गनेज जी को भोग लगाएं, धूप तीप से आर्थी करें गनेज संकस्ती चतुर्थी की कथा सुने बंदू अधिक मास में 33 वस्तू के दान का विशेश महत्व होता है शाष्त्रों की माननेता की अनुसार 33 वस्तू का दान करने से 33 कोटी दीवी देवता परसन होते हैं इसलिए पुर्शोत्तम मास की गनेज संकस्ती चतुर्थी की दिन गनेज जी के प्रती 33 लड़ू का दान करने से ततकाल शुप फलो की प्राप्ती होती है रुके हुई कामों में गती आती है तथा निर्धन मनुश्य की भी आर्थिक स्तिती सुधर जाती है वैसे तो गनेश जी को परतियक मिश्ठान अत्यधिक प्रिया है लेकिन गनपती पूजा में लड़ू का भोग विशेश तोर पर लगाया जाता है क्योंकि गनपती देवता लड़ू का भोग ग्रहन कर ततकाल परसन होते हैं इसलिए बंधो अधिक मास गनेश संकस्टी चतुर्थी के दिन गनेश पूजन में 33 लड़ू का भोग गनेश जी को लगाकर परशास सवरोप सब में बाढ़ती ऐसा करने से मनुश्य की सबी इच्छाएं पूरण होती हैं एवं समस्त सिध्धियां प्रापत होती हैं बंधो संक्टों को हरने वाले रिध्धी सिध्धी के दाता गनेश जी की कृपा आप वे आपके परिवार पर सदैब बनी रहे गनेश जी को लगाया लड़ों का भोग और दान आपके घर परिवार को सुक सम्रिधी से भरपूर कर दे इनी शुब कामनाओं के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद राधे राधे